दोस्तों, पकौड़ियाँ तो आपने बहुत खाई होंगी, मूंग दाल की पकौड़ियाँ भी बहुत बनाई होंगी, बहुत खाई होंगी, लेकिन आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मूंग दाल की पकौड़ियाँ। ये देखिए, इतनी ज़्यादा क्रंची और इतनी ज़्यादा लाजवाब, एकदम नए तरीके से मैंने मूंग दाल पकौड़ियाँ बनाई हैं। दो तरीके से बनाई हैं और दोनों तरीके बड़े लाजवाब हैं। तो चलिए हम मिलकर बनाते हैं नए तरीके से ये मूंग दाल पकौड़ी। हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? मैं हूं Rashmi और आप मेरे साथ देख रहे हैं Zaika-E-Rasoi. दोस्तों, रमज़ान आने वाले हैं और रमज़ान में तरह तरह की पकौड़ियाँ तो बनाई जाती हैं और सबकी फेवरेट होती हैं ये मूंग दाल की पकौड़ियाँ, क्योंकि ये ठंडी होने के बाद भी क्रंची रहती हैं। तो इसलिए मूंग दाल पकौड़ियाँ मेरी भी बहुत फेवरेट हैं और मैं भी बहुत बनाती हूँ। तो इस बार मैं नए तरीके से बना रही हूँ और वो नया तरीका क्या है तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर मैंने एक कटोरी छोटी सी मूंग दाल लेकर भिगो दी थी, वो अच्छी तरह से फूल गई है, भीग गई है। इसका पानी हमने अब निकाल दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको हम आ, सबसे पहले इसमें से चार से पाँच स्पून मूंग दाल हम अलग निकाल लेंगे। इस तरह से ये देखिए, चार से पाँच स्पून निकाल लें या फिर जितनी दाल है उस हिसाब से आप निकाल लें। यहाँ मैंने एक कटोरी ली थी, उससे चार से पाँच स्पून निकाल ली है। अब यहाँ पर लिया है हमने एक मिक्सी का जार, उसमें हमने लिया है लहसुन और मैंने चार से पाँच ये ली हैं हरी मिर्च और एक इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है, उसको छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और उसको भी इसमें डाल दिया है। और ये हमने लिया है हरा धनिया, उसकी डंडियाँ ली हैं, पत्तियाँ हमने कट कर ली हैं और जो डंडियाँ बची थी वो हमने इसमें डाल ली हैं। इसका भी एक अलग टेस्ट आता है। और ये एक स्पून मैंने यहाँ पर ली है काली मिर्च, काली मिर्च को भी हम इसमें डाल देंगे। और अब क्या करेंगे, ऊपर से हम चार से पाँच स्पून दाल इसमें डालेंगे और इसको हम बिना पानी का दरदरा पीस लेंगे। और मिक्सी को हम पल्स मोड में चलाएंगे ताकि वो अच्छे से दरदरी पिस सके। ये देखिए, आप देख सकते हैं हमने इसको पल्स मोड में चलाया है और ये देखिए हमारा जो इसका पेस्ट नहीं बनाना, हमें इसको दरदरा ही पीसना है अगर आपको क्रंची पकौड़े खाना है तो। तो ये पिस गई है और बाकी की ये हम इसको रख लेंगे साइड और बाकी की दाल भी हम इसी तरह दो दो स्पून पानी डालकर पीसेंगे। पहली बार में हमें पानी नहीं डालना, बाकी की दाल में दो दो स्पून पानी डालकर उसको भी हमें दरदरा पीस लेना है। तो ये देखिए हमने इसको मिक्स कर लिया है, सारी दाल पीस कर तैयार हो गई है। अब यहाँ पर हम लेंगे एक बड़ा सा बर्तन फैला हुआ जिसमें अच्छे से मिक्सिंग हो सके। ये मैंने ली है दो मीडियम साइज़ की प्याज, इन्हें मैंने बारीक स्लाइस में कट कर लिया है। सबसे पहला क्या करेंगे हम इसके साथ इस तरह से इसे हाथों से रब करेंगे और इसकी जो लेयर है वो खोल लेंगे। इस तरह से क्या होगा, पकौड़ियाँ बहुत ज़्यादा क्रंची बनती हैं और प्याज की लेयर ज़रूर खोल लें अगर प्याज के पकौड़े बना रहे हैं तब भी। और साथ में मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, उनको मैंने इस तरह लच्छे में कट कर लिया है।
कद्दूकस नहीं करना हमें, लच्छे में कट करना है और इनको हाथों से ही कट करना है हमें, तभी आपको वो क्रंच मिलेगा। तो कद्दूकस ना करें, हाथों से इस तरह के लच्छे बना लें। और ये जो दाल थी हमने जो निकाली थी चार से पाँच स्पून, उसको भी हमने डाल लिया है। और अब इसमें कुछ मसाले डाल देते हैं। तो यहाँ एक स्पून हल्दी ली है, दो स्पून मैंने दरदरा कुटा हुआ धनिया लिया है, एक स्पून मैंने चना मसाला लिया है और एक से डेढ़ स्पून मैंने लाल मिर्च ली है। मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर लें। और साथ में डाल दिया है हमने कटा हुआ हरा धनिया। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि ये जो मसाले हैं और सारी चीज़ें हैं अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो ये देखिए मिक्स हो गए हैं। और अब क्या करेंगे हम इसमें दो स्पून भर भर के डालेंगे यहाँ पर बेसन। बेसन से क्या होगा, अंदर से थोड़ी सी सॉफ्ट बनेगी, क्योंकि मूंग दाल पकौड़ियाँ ज़्यादा ही क्रंची बनती हैं तो मसूड़े, गाल और ये सब कुछ चीज़ ना छिल जाती है। तो ये स्पून मैंने यहाँ पर सर्विंग स्पून लिया है। अगर आप सर्विंग स्पून नहीं है इतना बड़ा तो आप चार स्पून जो नॉर्मल स्पून होते हैं वो ले लें, उससे डाल लें चार स्पून, और बड़ा स्पून है तो दो ले लें। और डाल दिया है साथ में मैंने नमक। नमक यहाँ पर मैंने अब डाला है, इससे पहले ना डालें। और साथ में डाल दी है मैंने वो पिसी हुई दाल। अब इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और बेसन डालने से क्या होगा, इसका पानी जो निकलेगा ना तो वो बेसन अब्जॉर्ब कर लेगा। तो आप देख सकते हैं पानी भी नहीं छूटेगा और काफ़ी देर तक ये दाल हमारी ऐसी ही रहेगी। तो पकौड़े बनाने का तरीका एक तो ये है। तो सबसे पहले हम इस तरह से गोल करके पकौड़े बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से बनाएंगे तो ये अंदर से सॉफ्ट और ऊपर से क्रंची रहेंगे। और आपको पूरे क्रंची चाहिए तो फिर क्या करना है, बस ये थोड़ी सी इस तरह से हम पोजीशन लेंगे, उठाएंगे और इसको हल्का चपटा करके डाल देंगे। गोल डालेंगे तो वो अंदर से थोड़े सॉफ्ट रहेंगे और ऊपर से क्रंची। और पूरे क्रंची चाहिए तो फिर हल्का सा बस ऐसे ही उठाएं, हल्का सा चपटा करें और डाल दें तेल में। तो ये देखिए हमने यहाँ पर ऑयल गरम कर लिया है, बहुत अच्छी तरह से धुआं निकाल लिया है, लेकिन अभी ये बहुत ज़्यादा गर्म है तो इस तरह थोड़ा सा नॉर्मल कर लें, उसके बाद इसमें पकौड़े डालें। गैस मैंने बंद कर दी थी ताकि जब हम ऑयल में पकौड़े डालें तो वो जल ना जाएं, क्योंकि इतनी तेज़ ऑयल में अगर हम पकौड़े डालेंगे तो वो ऊपर से झुलस जाएंगे, जल जाएंगे और अंदर से जो दाल है वो कच्ची रह जाएगी। तो अब मैंने यहाँ पर गैस ऑन कर दी है, ऑयल भी मीडियम टू हाई फ्लेम रखी है फिर यहाँ पर मैंने, ताकि पकौड़े अच्छे से सिक सकें। और जो पकौड़े मैंने पहले डाले थे ना, अभी मैंने सबसे पहले क्रंची वाले पकौड़े बनाने हैं, चपटे करके डाले हैं थोड़े से, क्योंकि रमज़ान होते हैं, रमज़ान में हम अफ्तार से पहले ये पकौड़े बना के रखते हैं और तब तक क्या होता है जब हम खाते हैं तो ये ठंडे हो जाते हैं और इतने क्रंची नहीं रहते। तो ये वाले moong dal pakode जो है ना लास्ट में ठंडे हो जाते हैं बिल्कुल, नमाज भी पढ़ लेते हैं तब भी ये बहुत क्रंची रहते हैं, तो इसलिए ही मुझे ज़्यादा पसंद हैं और आप लोगों को भी पसंद होंगे। तो ये देखिए बातों ही बातों में पकौड़े हमारे फ्राई हो गए हैं, इनको हमने निकाल लिया है स्टेनर में और अब हम डालेंगे दूसरी तरीके से ये इनकी बॉल्स बनाकर। तो ये भी बड़े टेस्टी लगते हैं खाने में। तो इनको जो थोड़े बड़े बुजुर्ग होते हैं हमारे दस्तरखान पे वो भी आराम से खा सकेंगे, क्योंकि मेरे डैडी नहीं खा पाते हैं इतने ज़्यादा क्रंची पकौड़े। तो मैं इस तरह दो तरह के बनाती हूँ।
और वो आसानी से खा लेते हैं, क्योंकि ये पकौड़े जो है ना सबको ही बहुत पसंद होते हैं। तो ये वाले हमने सर्व कर लिए हैं। देखिए कुछ देर मैंने स्टेनर में रखे थे ताकि इनका जो ऑयल है वो निकल जाए। तो आप देख सकते हैं इतने ज़्यादा क्रंची हैं ये, ठंडे हो जाते हैं फिर भी क्रंची रहते हैं। तो इनको हमने सर्व कर लिया है और ये ऑयल भी ज़्यादा नहीं सोखते, सबसे बड़ी बात। तो चलिए इनको हमने कर लिया है सर्व। इनका क्रंचीनेस हमने देख लिया है, ये बाहर से एकदम क्रंची और अंदर से हल्के हल्के सॉफ्ट होते हैं, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं। तो चलिए इनको रखते हैं। अब हम देख लेते हैं हमारा दूसरा बैच तैयार हो रहा है। ये हमने जो बॉल्स बनाकर डाली थी इनका भी अपना ही अलग मज़ा होता है, जबकि मटेरियल हमारा सेम है लेकिन फिर भी हमने इसको थोड़ा सा अलग बनाकर डाला है तो इसका थोड़ा टेस्ट भी अलग हो जाता है और ये देखने में भी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो बस कुछ देर इन्हें डालने के बाद हम इस तरह घुमाते रहेंगे ताकि ये चारों तरफ अच्छे से इन पे गोल्डन सा कलर आ जाए। ये देखिए बस इस तरह घुमाते रहेंगे जैसे हम गुलाब जामुनों को बनाते वक्त घुमाते रहते हैं और उन पे चारों तरफ अच्छा सा कलर आ जाता है। तो ये देखिए इनको हमने घुमाया है काफ़ी देर तक और इन पे बहुत अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। तो अब हम इनको बाहर निकाल लेते हैं और इनको हम कर लेते हैं सर्व। तो कुछ देर तक हम स्टेनर में इसी तरह रख देते हैं किसी कटोरी में, जब तक दूसरा बैच डालते हैं तो इनका सारा ऑयल निकल जाता है। एकदम ना डालें नहीं तो इनका ऑयल थोड़ा-थोड़ा साथ में आता है। तो ये देखिए बिल्कुल ऑयल इनका निकल चुका है और हमने इनको सर्व कर लिया है। और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं। आप इनको किसी भी चटनी से खाइए, कोई भी चटनी आप मीठी वाली ले लें, सॉस, रेड सॉस ले लें या फिर ग्रीन सॉस ले लें, या फिर आप जो सौंठ आती है ना समोसे के साथ खाते हैं वो भी ले सकते हैं, उसके साथ भी बड़ी ज़्यादा टेस्टी लगती हैं ये। तो आप देख सकते हैं ये ऊपर से क्रंची और अंदर से ज़्यादा सॉफ्ट हैं, तो ये बड़े बुज़ुर्ग लोग भी खा सकते हैं आराम से। ये moong dal pakode ज़्यादातर बाज़ार में, मेलों में ये बहुत मिलते हैं और हम सबको ही बहुत पसंद आते हैं, हम सब लोग ज़रूर खाते हैं। मैं तो जब भी अपने गांव जाती हूँ तो ये moong dal pakode वहाँ के बाज़ार से मंगाकर ज़रूर खाती हूँ, जबकि मैं ख़ुद भी बना लेती हूँ घर में, तब भी इनका मज़ा ही कुछ और है। तो दोस्तों कैसी लगी आप लोगों को मेरी ये मूंग दाल पकौड़ों की दो तरह की recipe? अगर recipe अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए और मेरे channel को सब्सक्राइब कीजिए। चलती हूँ, मिलती हूँ अगली video में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।